खासी से सिर्फ एक मिनट में राहत पाएं नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल कर स्वागत हैं दोस्तों बदलते मोसम में कई बीमारियां हमें लग जाती हैं उन बीमारियों में से एक है खासी खासी सुनने में जितनी आम समस्या लगती है उतनी ही परिशानी पैदा क कई बार कहासी की वज़ह से लोग रात में सो ही नहीं पाते क्योंकि ये रात में काफी बढ़ जाती हैं ईसे में लोग क्या करते हैं वो कफ सिरफ पी लेते हैं लेकिन डोस्तों इस कफ सिरफ को पेने से कई नुकसान भी हो जाते हैं दरसल कफ सिरफ में कुछ ऐसी चीजे मिली हुई होती हैं जिसकी वज़े से आपको हलका नशा होने लगता हैं जिसके पीने के बाद आप कुछ काम नहीं कर पातें यहां तक कि रात को कफ सिरफ पीएंगे तो अगले दिन सिर्फ भारी भी रह सकता है तो फिर ऐसे में क्या किया जाए किस एक मुस्खे से हमारी ये प्रोब्लम दूर हो सकती हैं दोस्तो हम आपको एक ऐसा नैच्रल तरीका बताएंगे जिसका प्रियोग करने से आपकी जो खांसी है वो बिलकुल सही हो जाएगी एकदम से आपकी रुक जाएगी खांसी और आ इसकी जगह आप लोंग की सहायता ले आपने क्या करना है चिम्ते की मदद से लोंग को सीधे ही आग में भूल लेना है आप ज़्यादा तो भूने नहीं इसको नहीं तो वो जलकर राख हो जाएगी दोस्तों जब आप इसको भूनेंगे तो यह हलकी सी फूल जाती है आपन खासी बंद हो जाएगी और आप राहत की सांस लेंगे लोंग में दोस्तों एंटी बैक्टिरियल तत्व होते हैं जो खासी और देर तक खासी होने से पैदा हुए गले में दर्द को भी आराम कर देती हैं साथ ही लोंग में मुझूद इसे नौल के कारण लोंग बलगम हट जाता है और शरीर को गर्मा हट देता है आप दो से तीन बार एक दिन में भूनी हुई लोंग खा सकते हैं दोस्तों खासी के लिए भूनी लोंग खाना एक खरेलू नुसका है यह जरूरी नहीं है कि यह सब को सूट कर जाए इसको लेने से पहले आप एक बार आजमा कर जर करता अगर आपको जादा ही खासी है तब आपने डॉक्टर से पूरा चेक अप कराकर अपना ट्रीटमेंट कराना है नहीं तो आप इस नुस्खे से आप घर पर ही अपनी खासी को सही कर सकते हैं तो दोस्तों यह था वो नुस्खा जिससे आप एक मिनट में ही घर पर खासी से रहात पा सकते हैं, तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, प्रीaders हमारी वीडियो को लाइक और शेर जुरू करें, साथ में हमारे चैनल को भी सबस्क्राइब करें, सबस्क्राइबर बटन के साथ जो बैल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी आने वली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें धन्यवाद दोस्तों